सो, दोस्तों इस वीडियो पर हम लोग बात करेंगे सेकंड मैच के बारे में, विंसी प्रीमियर लीग का सेकंड मैच के बारे में। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो पे बोला था कि आ, हमारे यहाँ पे आपको फुल स्टैट्स प्रोवाइड किया जाएगा, साथ में लास्ट मैच की जो कि परफॉर्मेंस रहा है वो भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि स्टैट्स क्या है इस आ, मैच के लिए। और दोस्तों उसके लिए पहले मैं बताना चाहूँगा कि ये जो डीवीई, अगर हम डार्क व्यू की बात करें तो कहीं ना कहीं इनके लिए सबसे बेस्ट प्लेयर है दोस्तों ग्रेविस, जो कि इनके लिए ओपनिंग करने आते हैं और काफ़ी अच्छे प्लेयर है। प्रीमियर लीग भी खेल चुके हैं, सीपीएल खेल चुके हैं, इन्होंने डोमेस्टिक में बहुत सारे मैचेस खेले हैं। अगर हम बात करें इनकी परफॉर्मेंस की तो उन्होंने अभी तक 19 मैच 368 रन 16 विकेट इन्होंने लिया है। लास्ट मैच पे भी इन्होंने दो ओवर में दो विकेट लिया है दोस्तों। तो इनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहता है। अगर आप चाहते हो इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन बना सकते हो। सेकंड इनके साथ जो ओपनिंग में आते हैं वो है रोमानो फेरे, जो कि लास्ट मैच पे काफ़ी बढ़िया इनिंग्स खेले 46 रन की। लेकिन दोस्तों मैं बताना बता दूं कि इनकी जो परफॉर्मेंस रहा है टी टेन के लिए कुछ खास नहीं है। 19 मैच 116 रन ओनली बनाया है इन्होंने। आ, काल से पहले की अगर मैच की बात करें तो इन्होंने 19 मैच पे 116 रन ही बनाए थे। और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन और है, वो है एलेक्स सैमुअल, जो कि ओपनिंग करने आते हैं और इन्होंने 15 मैच पे 197 रन की इनिंग्स खेले हैं टी टेन में। तो दोस्तों ऐसा पॉसिबल है कि रोमानो की जगह पे एलेक्स सैमुअल भी ओपनिंग करने आ सकते हैं, अगर वो अवेलेबल और, और अगर वो सिलेक्शन के लिए अवेलेबल होते हैं तो कहीं ना कहीं एलेक्स सैमुअल को हम एज ए ओपनर देख सकते हैं ग्रेविस के साथ। उसके बाद दोस्तों फास्ट डाउन पे होपर है। होपर की अगर हम बात करें लास्ट मैच पे 19 रन की इनिंग्स के लिए पार्ट टाइम बॉलिंग भी डाल लेते हैं, आप देख सकते हो उनकी परफॉर्मेंस 19 मैच 303 रन 8 विकेट उन्होंने अभी तक लिया है। और टी टेन की अगर हम बात करें तो डोमेस्टिक का भी एक्सपीरियंस है इनमें। उसके बाद दोस्तों डीन ब्राउन है जो कि काफ़ी अच्छे, मैंने पहले भी बताया था कि ये जो प्लेयर है ना ये एज ए ओपनर खेलते हैं ज़्यादातर टाइम पर। इस सेशन पे इनके पास काफ़ी सारा ओपनिंग ऑप्शन है, जैसे कि रोमानो फेरे है, एलेक्स सैमुअल है, ग्रेविस है, इसके लिए होपर भी ओपनिंग करने आते हैं, डीन ब्राउन ओपनिंग करने आते हैं। तो इतने सारे ऑप्शन होते हुए कहीं ना कहीं मतलब ऐसा है कि ब्राउन की जो बैटिंग ऑर्डर है कभी भी चेंजेस होते रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर जल्दी विकेट गिरते हैं तो उस स्थिति में लिंडन जेम्स को मतलब प्रमोट किया जाएगा, अगर विकेट ज़्यादा नहीं गिरते तो as a power hitter batsman Dean Brown को प्रमोट किया जाएगा। तो यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर आपको कभी भी चेंजेस देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे लिंडन जेम्स जो कि एज ए विकेट कीपर खेल रहे हैं लेकिन पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकते हैं, और उस स्थिति में जहाँ पे आपको यहाँ पे ड्रूम टॉनी को एज ए विकेट कीपर आप देख सकते हो। तो पॉसिबिलिटी है कि अगर जरूरत पड़े तो जेम्स भी एज ए बॉलर खेल सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे क्या होता है ना कि अगर आप मान लो कि ग्रैंड लीग ट्राई करना चाहते हो जेम्स को लेकर एज ए वाइस कैप्टन और कैप्टन, तो ऑब्वियसली आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि वो पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं। और अगर ऐसा हो जाता है कि जेम्स को आपको बॉलिंग में आ जाए तो कहीं ना कहीं आप समझ सकते हो कि ये सारे जो है ना सेफ ऑप्शन तो है नहीं, बट ऑब्वियसली आपको ट्राई करना चाहिए अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो। तो दोस्तों यहाँ पे लिंडन जेम्स के बाद लास्ट मैच पे विलियम्स आए थे, यहाँ पे मतलब पॉसिबिलिटी ये भी है कि अगर जल्दी विकेट गिरते हैं तो टोनी को बैटिंग पे भेजा जा सकता है, क्योंकि उन्होंने सेवन मैच पे फिफ्टी टू रन की इनिंग्स के लिए है फोर्थ डाउन पे बैटिंग करते हुए। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे लगता है कि शायद यहाँ पे टोनी को भी प्रमोट किया जा सकता है। उसके बाद कोडी हॉर्न जो कि खास कुछ है नहीं, दस मैच पे फिफ्टी एट रन की इनिंग्स के लिए बॉलिंग भी नहीं करते। और उसके बाद अगर हम बात करें बॉलिंग की तो यहाँ पे मैथ्यूज है जो कि अभी तक सात मैच के लिए सिर्फ फील्डिंग किया है, बॉलिंग और बैटिंग कुछ नहीं मिला है उनको। बाकी सेलरन विलियम्स है जो कि सेलरन विलियम्स की अगर हम बात करें उन्नीस मैच ट्वेंटी विकेट्स इनको मिला है दोस्तों, और फर्स्ट मैच लास्ट मैच पे काफ़ी बढ़िया बॉलिंग किया है ल्यूक विल्सन। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बॉलर्स की बात करें तो विलियम्स है, विल्सन है, यहाँ पे रायन विलियम्स है, लेंडन जेम्स बॉलिंग कर सकते हैं, डेन ब्राउन है, होपर है, साथ में ग्रेविस भी है। तो काफ़ी ज़्यादा बॉलिंग ऑप्शन है इनके लिए। अगर हम लास्ट मैच की देख देखा जाए तो कहीं ना कहीं पूरा ओवर बॉलिंग करने का ज़रूरत नहीं पड़ा था, और इसीलिए क्या है कि अगर पूरा ओवर बॉलिंग करने का मौका मिलता है तो इसलिए आपको जेम्स भी बॉलिंग करते हुए आप देख सकते हो। ये एक पॉसिबिलिटी है, पर चांसेस बहुत कम रहते हैं क्योंकि वो wicket keeper as a wicket keeper खेल रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ओपोनेंट की अगर देखा जाए तो इस टीम की one of the best player है सुनील एम्ब्रिस, जो कि आप अपने बहुत सारे टेस्ट मैच पे इंटरनेशनल पे भी इन्होंने खेला है और कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छे प्लेयर है, कंसिस्टेंसी काफ़ी बढ़िया है। अगर हम किसी एक प्लेयर को इंटरनेशनल पे देखते हैं और या फिर डोमेस्टिक पे भी देखते हैं तो वो प्लेयर ऑब्वियसली क्लब लेवल पे काफ़ी बढ़िया खेलेंगे और ये एक्सपेक्टेशन हम कह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों उनके साथ ओपनिंग करने आते हैं रिकफोर्ड वालकर, जो कि लास्ट मैच पे जीरो रन पे विकेट गवाए थे। और अगर हम इनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो 19 मैच 89 विकेट रन इन्होंने बनाए हैं दोस्तों। उसके बाद फर्स्ट डाउन पे जो बैटिंग ऑर्डर है ना इनका, कहीं ना कहीं मुझे समझ में तो ये नहीं आया है कि फर्स्ट डाउन पे लास्ट मैच पे जैसे कि जर्मी को भेजा गया था जो कि सेवनटीन रन की इनिंग्स भी खेली है, जबकि इनके पास ओजिको Williams as a top order batsman वो खेलते आए हैं। तो आ, मेरा कहने का मतलब ये है कि उन्होंने 11 मैच पे 74 रन की इनिंग्स खेले, तो कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटी है कि ओजिको विलियम्स को प्रमोट किया जाए। और जैसे कि लास्ट मैच पे कुछ खास परफॉर्मेंस हुआ नहीं था इस टीम की, क्योंकि आप देख सकते हो कि ओवरऑल अगर देखा जाए तो 17 रन की इनिंग्स जर्मी ने खेली थी और बाकी किसी ने कुछ खास इनिंग्स खेल नहीं पाया है। ट्वेंटी थ्री रन की इनिंग्स जो कि इनके लिए Swain as a opener sorry as a wicket keeper खेले थे। तो दोस्तों यहाँ पे ओजी को अगर ये मैच पे फिर से उनको मौका मिलता है एज ए प्लेयर उनको खेलने का मौका मिलता है तो शायद उनको बैटिंग पे प्रमोट किया जा सकता है, क्योंकि ज़्यादातर टाइम उन्होंने ओपनिंग भी किया है और उन्होंने टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी किया है। तो दोस्तों पॉसिबिलिटी जो है ना वो है एंड्रू थॉमस, जो कि इनके लिए फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हैं। तो पॉसिबिलिटी ये है कि अगर एंड्रू थॉमस खेलते हैं तो कहीं ना कहीं रिकफोर्ड के बाद एंड्रू थॉमस को as a first down player खिलाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पॉप का बैटिंग ऑर्डर चेंजेस होते रहता है क्योंकि उसका कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं उनका।
सिक्सटीन मैच थर्टी एट रन, तो पार मैच पे दो रन के हिसाब से कोई एक टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे ऐसा तो आप कह नहीं सकते हो, क्योंकि यहाँ पे उनकी जो बॉलर बॉलिंग ऑलराउंडर है जॉनसन, उन्होंने काफ़ी बढ़िया इनिंग्स खेले हैं, twenty match one forty three run twenty one wicket. तो दोस्तों आप कह सकते हो कि इस टीम की जो बेस्ट प्लेयर है ना उनमें सबसे बेस्ट है सुनील एम्ब्रिस, सेकंड बेस्ट अगर देखा जाए तो ऑब्वियसली डेलरॉन जॉनसन है। उसके बाद अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आप जर्मी हेवुड को आप कह सकते हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप कह सकते हो कि जर्मी लेन को कह सकते हो, काफ़ी अच्छे हैं वो भी। और लास्ट मैच पे जैसे बॉलिंग किया है सैमुअल ने, काफ़ी इंप्रेसिव लगा है उनका बॉलिंग, तो ऑब्वियसली वो भी एक अच्छे ऑप्शन बन सकता है। क्योंकि अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो ना तो कहीं ना कहीं आपको सेफ ऑप्शन से हट के बनाना है टीम, क्योंकि क्या होता है कि जब आपकी जैसे आपने लास्ट वीडियो पे मैंने एक एग्जांपल दिया था कि कभी भी जो पार्ट टाइम बॉलर होते हैं उनको बॉलिंग दिया जा सकता है। जैसे कि अगर हम इस टीम की बात करें तो यहाँ पे ट्रिजॉन पॉप जो कि पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं तो उनको बॉलिंग में चांस मिल सकता है यहाँ पे। और बाकी एंड्रू थॉमस अगर खेलते हो तो उनको पार्ट टाइम क्या, उनको तो दो ओवर बॉलिंग करने दिया जाएगा, क्योंकि जब इनके पास उतने अच्छे बॉलिंग ऑप्शन है नहीं तो पॉसिबिलिटी है कि एंड्रू थॉमस को भी एज ए बॉलर और एज ए ऑलराउंडर आप मतलब आप देख सकते हो। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कि टीम क्या होना चाहिए इस मैच के लिए। और जैसे कि आपके सामने है और ये मैंने ओपन किया तो दोस्तों ओवरऑल टीम मेरा ये है, आप एक बार फुल टीम का लुक ले लीजिए। मैं कहना चाहूँगा फाइनल टीम आपको हमारे Telegram चैनल OYEPICK पे मिलेंगे, लिंक की आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, या फिर आप सिंपली जाके सर्च कर सकते हो OYEPICK। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा कैप्टन है सुनील एम्ब्रिस, ऑब्वियसली सबका कैप्टन होने वाला है क्योंकि ये तो बेस्ट है। और सेकंड बेस्ट जो मुझे लगा है वो है ग्रेविस। बाकी अगर टीम की बात करें, सैमुअल को रखा है मैंने, जॉनसन लेन को रखा है, यहाँ पे सेलरॉन विलियम्स को रखा है, ऑलराउंडर पे डेन ब्राउन को रखा है। अगर आप चाहते हो तो होपर को ले सकते हो, ये एक ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे एलेक्स सैमुअल को मैंने अपनी टीम के लिए अभी पिक करके रखा हूँ क्योंकि वो प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, अगर वो खेलते हैं तो ऑब्वियसली आप अपनी टीम के लिए ज़रूर पिक करना। बाकी दोस्तों एक प्लेयर और है, जैसे कि मैंने इसीलिए मैंने ओपन किया क्योंकि रिक फोर्ड वॉल्कर के कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं। यहाँ पे अगर एंड्रू थॉमस और एलेक्स सैमुअल इनमें से कोई भी खेले तो आपको अपनी टीम पे रखना ही है क्योंकि वो दोनों बेस्ट है, लास्ट मैच पे दोनों नहीं खेला है। आप यहाँ पे आशा करते हैं आप समझ गए होंगे, Alex Samuels Thomas and sorry Alex Samuels and Andrew Thomas, ये दोनों काफ़ी अच्छे प्लेयर है और कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने लायक प्लेयर है, तो ऑब्वियसली आप अपने टीम लिए ज़रूर पिक करना। तो दोस्तों फाइनल टीम आपको हमारे Telegram चैनल पे मिलेंगे। Thank you for watching my video, अगले वीडियो पे मिलते हैं।